सुमध्याह्न। मेरा नाम अमन राज है। मैं कक्षा छः का एक छात्र हूँ और आज मैं आप सभी के सामने एक निबंध प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। उस निबंध का विषय है पर्यावरण प्रदूषण। तो पर्यावरण प्रदूषण से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि प्रदूषण होता क्या है। दूषित पदार्थों से जो समस्या उत्पन्न होती है उसे प्रदूषण कहते हैं। और अगर वही प्रदूषण अगर हवा, पानी और ज़मीन में फैल जाए तो उसे पर्यावरण प्रदूषण हो, बन जाती है, जो हमारे सेहत के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं है। चलिए अब हम ये जानते हैं कि हवा प्रदूषित कैसे होती है। जो छोटी दूरी तय करने के लिए हम अपनी गाड़ी यूज़ करते हैं, हमारी गाड़ी से निकला हुआ धुआँ धुआँ और बड़े बड़े फैक्ट्री और चिमनी से निकला हुआ धुआँ जो हवा में जाके मिल जाता है तो हमें घुटन होने लगती है, हम सांस ठीक से नहीं ले पाते हैं, तो ऐसे हवा प्रदूषित होती है। अब मैं बताता हूँ कि हवा में कितने प्रकार के गैसेस होते हैं। पहला nitrogen seventy eight percent, oxygen twenty one percent, carbon dioxide zero point zero three percent और अन्य गैसें ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी फाइव परसेंट। और हम लोग जो प्लास्टिक जलाते हैं उससे जो गैस निकलती है वो कैंसर का भी कारण बन सकती है। तो चलिए अब हम जानते हैं कि पानी कैसे प्रदूषित होती है। अधिकतर लोग के घरों का नाला जाके नदी तालाब में जाकर गिरता है और फिर जब और जो हमारे घर का कचरा होता है कोई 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 अधिकतर लोग वो जाके नदी तालाब में फेंक आते हैं। और बड़े बड़े फैक्ट्रीज और चिमनीज का भी जो प्रदूषित पदार्थ होते हैं वो भी वो भी समुंदर में जाके डाल आते हैं। तो ये सभी जाके एक जगह मिक्स हो जाती हैं, यानी एक जगह इकट्ठा हो जाती है। और जो पानी के अंदर जो रह।